हेलो फ्रेंड्स हमारे यूटूब चैनल डिजिटल टोपिक में आपका स्वागत है फ्रेंड्स जैसा कि आप जानते ही हैं आजकल गोर्मेंट डोकोमेंट्स में जैसा कि आधार कार्ड पैन कार्ड में मुवाइल लंबर और इमेल आईडी रेइश्टर करना कितना आवसक हो गया है तो आज मैं आपको बताऊँगा, आप गर बैठे ही, फ्री में, अपने pen card में, mobile number और email ID को कैसे register कर सकते हैं और यदि आपका address गलता है आपके pen card में, तो आप उसे भी update कर सकते हैं तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, और फ्रेंट सेदी आप अमारे चैनल पर नए हैं, तो अमारे चैनल को subscribe कर लेजिए, और bell icon को press कर लेजिए, जिससे आपको हमाई नई नई वीडियो देखने को मिलती रहें, तो फ्रेंट चलिए चलते हैं अपने mobile के man browser पर तो जैसे कि अब आप देख सकते हो, मैं ओ लेडियो अपने mobile के man browser में आ चुका हूँ, आपको इस तरह से आ जाना है, और अब आपको simply google search bar में टाइप करना है, और जैसे कि आप देख सकते हो, मैं यहाँ पर टाइप कर चुका हूँ, अब आपको simply search पर किलिक कर देना है, और जब आपका next page लोड हो जायागा, तो आपको उपर ही एड्रेस अपडेट फैसिलेटी नई आपको simply यहाँ पर किलिक कर देना है, और जैसे कि अब आप देख आपको सबी पड़ लेनी है, और जैसे कि अब आप देख सकते हो, हम नीचे scroll करके आचुके हैं, और यहाँ पर आपको पहला option मिल जाता है, pen का, friends, आप जिस भी pen card में अपने email ID या mobile number रेइस्टर करना चाहते हैं, उस pen card का number आपको यहाँ पर फिल कर देना है, और फिर आप आपको नीचे option मिल जाता है, आधार का, friends, आपने जिनका भी उपर pen card number डाला है, उनका आपको नीचे आधार card number फिल कर देना है, और फिर आपको नीचे option मिल जाता है, फिर email ID का, friends, आप अपने pen card में जो भी email ID रेइस्टर करना चाहते हैं, वो आपको यहाँ पर फिल कर दे देनी है, और फिर आपको आगे option मिल जाता है, mobile number का, friends, आप अपने pen card में जो भी mobile number रेइस्टर करना चाहते हैं, या फिर कहलो update करना चाहते हैं, वो आपको यहाँ पर फिल कर देना है, तो जैसे कि अब आपको आपको नीचे option मिल जाता है, यहाँ पर चैक बोक्स का, friends, आपको नैट छो है, और आपको यहाँ पर capture code नहीं आया है, या फिर कहलो आपकी समझ में capture code नहीं आ रहा है, तो आपको यहाँ पर side में option मिल जाता है, reload का, आप simply यहाँ पर किलिक करेंगे, और आपको capture code यहाँ पर change हो जाएगा, और friends, जब आपको यहाँ पर ini News समझ में आ चुका है और फ्रेंट्स जैसे कि यहां पर OTP के लिए कहा गया है आपके आदार कार्ड में जो भी मोवाइल नंबर रेइस्टर्ड है वो आपके पास होना चाहिए जिससे आपके आदार का वेरिफिकेशन हो सके और जैसे कि आपको यहां पर नीचे बटन मिल जाता है continue with EKYC तो अब आपको सिंप्ली यहां पर किलिक कर दिना है और जैसे कि अब आप देख सकते हो मेरे next page यहां पर लोड हो चुका है फ्रेंट्स आपके आदार कार्ड में जो भी mobile number और email ID रेइस्टर्ड है आपके mobile number और email ID दोनों पर ही OTP गया होगा आप दोनों में से जिसका भी च जाता है तो आपको यहां पे एक नीचे बटन मिल जाएगा region rate OTP आप सिंप्ली यहां पर किलिक करेंगे और आपका OTP आपके रेइस्टर्ड मोबाइल नंबर पर और email ID पर दोनों पर पहुंच जाएगा और आप उन में से कोई भी एक फिल कर देंगे यहां पर आपको यहा यहां पर देखने को मिल जाएगा जैसे कि आप देख सकते हो और जब आप एडर्स चेक करते हो स्क्रोल करके नीचे आ जाएंगे तो आपको यहां पे बटन मिल जाएगा verify का आपको simply यहां पर किलिक कर देना है और जैसे कि आपको यहां पर नीचे बटन मिल जाता है verify and get OTP आप simply यहाँ पर क्लिक करेंगे और जैसे कि आप देख सकते हो मुझे उपर लिख के आ चुका है मेरे registered mobile number पर और email id पर दोनों पर OTP जा चुका है और जैसे कि मेरे यहाँ पर OTP भी आ चुका है अब मैं simply दोनों OTP यहाँ पर फिल कर दूँगा generate and save print आप simply यहाँ पर क्लिक करेंगे और जैसे कि आप आप देख सकते हो मेरे next page यहाँ पर लोड हो चुका है फ्रेंट्स मुझे यहाँ पर नीचे लिख के भी आ चुका है जैसे कि मैं highlight भी कर देता हूँ Thank you for using online address update facility Your address update request successfully Friends जो मैंने अभी यहाँ पर address की email ID और mobile number तीनों यहाँ पर request डाली है वो मेरी request यहाँ पर successfully हो चुकी है और Friends मेरे एक से दो दिन बाद यहाँ पर मेरा address, email ID और mobile number तीनों इचीज़ अपडेट हो जाएंगे pencard में तो Friends आप इस तरह से कुछ step follow करके आप अपने pencard में mobile number और email ID दोनों को ही register कर सकते हैं या फिर कहलो आप update कर सकते हैं, change कर सकते हैं तो Friends कैसी लगी वीडियो, वीडियो को like करें, channel को subscribe करें और Friends जदी आपका pencard कहीं खो गया है और आपको pencard number भी याद नहीं है तो उसके उपर मैं पहले एक वीडियो बना चुका हूँ आपका pen number आपको कैसे मिलेगा लिंक आपको description box मिल जाएगा और उपर eye button मिल जाएगा, आप जाहां से चाहें वाँ से देख सकते हैं और Friends जिदी आपको यह नहीं पता कि आपके आदार कार में कौन सा mobile number रेइस्टर्ड है तो मैं उसके उपर भी पहले एक वीडियो बना चुका हूँ लिंक आपको description box मिल जाएगा और उपर eye button मिल जाएगा, आप जाहां से चाहें वाँ से देख सकते हैं तो Friends मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय भारत